वैसे तो कबूतर शांती का प्रतीक माना जाता है, जिसका कभी अपके घरों में, कभी छटों पर तो अकसर अपकी घर की खिर्कियों पर शांती के प्रतीक ये कबूतर घोसला बना देते हैं, रहने लगते हैं और अंडे भी दे देते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वास सुक्षान्ती और सम्रिध्धी का संकेत होता है हाला कि अगर कबूतर घर के किसी कोने में घोसला बनाना शुरू कर देते हैं तो इसे अशुब माना जाता है इसका मतलब यह है कि आपके घर में परेशानी आएगी आपको आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है इसलिए कबूतरों को घर में घोसला नहीं बनाने देना चाहिए वास्तु शास्त्र के अनुसार घर में कबूतर का घोसला बनाना अशुब माना जाता है घर की बालतमी या छट पर घोसला बनाना इस बात की ओर इशारा करता है कि वा अपने साथ दुरभाग्य लेकर आया है ऐसे में इसे तुरंथ हटाया जाना चाहिए ऐसा नहीं करने पर समस्या बढ़ सकती है इसके अलावा घर में रहने वाले सदस्यों की प्रगती का आर्थिक स्थिती पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है वास्तु शास्त्र के अनुसार घर में कबूतर का अंडा देना अशुब माना जाता है अगर आपके घर पर भी कबूतर ने अंडा दिया है तो यह दुर्भाग्य की निशानी माना जाता है इसके कारण व्यक्ती किसी ना किसी परेशानी से घिरा रहता है और जीवन दुखदाई बन जाता है अक्सर आपने लोगों को घर की छटों पर कबूतर को दाना डालते हुए देखा होगा लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए कबूतरों को दाना हमेशा घर के आंगन में ही डालना चाहिए जिससे राहु ग्रह का दोश दूर होता है मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक करें और इस जानकारी को अपने दोस्तों और परिवार के साथ साजह करें ऐसी अन्य जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ धन्यवाद